गुड मॉनिंग आज हम चार्ट के ओपर टर्मरी को देखेंगे पिछले कुछ मैनों से हमने देखा है टर्मरी काफी सीमी दारे में ट्रेड करी है कोई बड़ी हमने तेजी भी आते भी नहीं देखी तो कोई बड़ा फॉल भी आते भी नहीं अब इसले एक गेट साल से भी हम हम अगर टर्मरी की बात करें तो पिछले एक वीक में प्राइजस में अच्छा खासा गेन हमने आते भी देखा करीबन एक परसेंट का बड़ मोटर मोटरी हमने देखा कि 6300 6400 का का अच्छा बीस बनाके प्राइजस ट्रेड कर रहा है हमने देखा कि ओवर आल जो प्रोडे जो इल्ड में उसमें भी ड्रॉप देखा है तो मेजर दी हमने देखा महरास्टा करनाटका में जो बारीस की कमी थी इसकी वज़े से स्टेंडिंग क्रॉप को कुछ दैमेजस और अफेक्ट हुए हैं इसकी वज़े से सेंटिमेंट आने वाले दिनों में पॉजिटिव होन पॉर्ती भी दिखाई दे लिए तो प्राइजस में मुझे लगता है एक अच्छा खासा उचाल देखने मिल सकता है अगर स्टॉक की बात करें निजामा पे निजामाबाद में ओल्ड और न्यूगे तो इस बिन एक्स्टिमेटेड अरॉंड थी पॉइंट एक एट लैग जो पिछले सालों के मुकाबले थोड़ा सा ज्यादा जरूर है बट अल्रडी प्राइजस को फैक्टरिंग करकर चल रहा है और अल्मोल हमने देखा है कि जो प्रोडेक्शन है यह भी हमने 11.63 आया था अगे इंस्टा 10.56 इसकी वज़े से पिछले 2-3 मैने में हमने प्राइ 3300 का लेवल आती वे देख चेके हैं तो डाउंसाइड मुझे लगता है काफी लिमीटेड हो चुका है अब अगर हम सीजनलीटी की बात करें तो सीजनलीटी में मैंने पहले भी कारता सप्तेमर में डाउंसाइड रहेगा टर्मरिक में तो सप्तेमर में हमने यहां पे देख देखा नवेंबर और दिसंबर जनरली पॉजिटिव रहता है इस बार हमने नवेंबर में फ्राइजस को एक डाउंफॉल जरूर देखा बट नीचे में 64 और उपर में 6800 का भी लेवल होते भी देखा बट दिसंबर मन काफी इंपॉर्टन रहेगा दिसंबर मन स्टॉरिक के लिए अगर 2011 से अभी तक की बात करें तो खाली 2016 में हमने करीबन पांच परसंट के आसफस की गिरावट देखी थी अदरवाइस आप अगर 2012-13-14 की बात करें तो डबल डिजिट से ज़्यादा की बड़ी गिरावट आते वे देखी और सेम हमें लगता है कि इस बार के ज देखे चलना चाहिए आईए हम हम टेक्निकल चार्ट के ओपर देखते हैं यहां पर क्या रिफ्लेक्शन देता है तर्मरिक यह डेली चार्ट है अप्रेल वाइदे का अगर अप्रेल वाइदे की बात करें तो हमने करीबन 2018 अप्रेल से एक अच्छा बॉटम बनते वे है कि 6300 के आसपास काई बीस बना है यहां से हमने एक अच्छा काशा प्राइज में एक रैली जरूर आते वे देखा बट जो यह ब्लू मार्किंग्स आप देख सकते हैं यह कहीना कहीं दरसाता है कि प्राइजस में गिरावाट का रूप था जो लोवर हाई बना रहा है में पर हम देख सकते हैं यलो मार्किंग्स है और इस बार भी मार्किंग्स यहां से अच्छे वॉल्यूम के साथ और इंडिकेटर्स भी हमने देखा है यहां पर दिरे दिरे टरंड पॉजिटिव हो रहा है तो अगर हम चार्ट पर अगर देखे तो 6670 6650 यह एक अच्छा का कंजर्वेटिवली टार्गेट है जो अगले एक से डेर मैने की अवदी में देखने मिलना चाहिए तो अवराल हमने देखा फंडामेंटल्स जिस जन से हमने देखा प्रोडक्शन बढ़ा हुआ है यह सब की वजह से हमने पिछले 6 मैने में प्राइजेस को साड़े 7000 से टुटते वे देखा जो नीचे में 6300 का लेवल देखने मिला था बट अब टेक्निकल्स पर एक ब्रेक आउट आने की उमीद है जो 6670 का एक रेंज है अगर यह लेवल ब्रिच हो जाता है तो हमें लगता 7000 से लेके 7200 का लेवल अगले एक से डेर मैने की अवदी में देखन मिल सकता है या इससे पहले मिल सकता है तो हमारी सलाह रहेगी तर्दमरीक अप्रेल को लिया जाए करन्ट मार्केट से अगर नीचे 400 तक का भी लेवल आता है तो एड़ करना चाहिए एक सट सो पचास का एक प्रिकाउशनरी टारगेट रहेगा जो उपर में हम मिनिमम सैवेंटी वन फिप्टी का पहला लेवल अगर ये लेवल ब्रीच हो जाता है तो हम सैवेंटी सिक संडेड तक का भी लेवल देख सकते हैं धन्यवाद